Hello everyone, guys, my name is Vineet Kankre and I am your quant teacher at this wonderful channel MBA Wallah by PW. So दोस्तों, जो कि बेहतरीन MBA एंट्रेंस मानी जाती है, जिसमें हम CAT, GMAT, XAT, SNAP इन सब की बात करते हैं, उसमें एक नाम हम हमेशा लेते हैं गाइस, जो कि है MBA CET, Maharashtra CET guys, जिसमें JBIMS जैसी मैक्सिमम एस्पिरेंट्स की जो ड्रीम इंस्टीट्यूट होती है वो भी आती है। और गाइज महाराष्ट्र CET बहुत से एस्पिरेंट्स देते हैं एवरी ईयर, और इस साल भी आप में से कई लोगों ने उसका फॉर्म भरा होगा, जो कि नाइन्थ ऑफ मार्च से स्केड्यूल्ड है, नाइन्थ, टेंथ, इलेवंथ, है ना। सो गाइज आपका जो भी स्लॉट आया होगा डजेंट मैटर, बट उस MBA CET exam में आपका क्या माइंडसेट होना चाहिए, क्या अप्रोच होना चाहिए, किस तरह से आपको टाइम मैनेज करना है, गाइज ये आज अपने इस वीडियो में मैं लेकर आया हूँ। तो अपने इस वीडियो में हम कई सारी बातें करेंगे कि कैसे आपने उस MBA CET exam जहाँ पे 150 मिनट्स एंड 200 क्वेश्चंस होते हैं, सो 150 मिनट मात्र और 200 क्वेश्चंस, कैसे आप टाइम मैनेज करोगे, देन अपने स्ट्रेंथ के साथ कैसे खेलना है, कैसे क्वेश्चंस का सिलेक्शन करना है। एंड गाइज यहाँ पे गेसिंग वर्क भी बहुत मैटर करता है, क्योंकि आपको मालूम है MBA CET में निगेटिव मार्किंग नहीं है। तो जहां पर आप देख रहे हो 150 मिनट 200 क्वेश्चन कैसे होगा सर, उसमें एक बेस्ट पार्ट ये भी है कि निगेटिव मार्किंग नहीं है। तो फिर यहाँ पे आप गेसिंग वर्क पे भी बहुत सा, अ, खेल खेल सकते हो। वो कैसे खेलोगे ऑफकोर्स मैं आपको बताऊंगा। ऑफकोर्स गाइज यहाँ पे जो भी बातें मैं बताऊंगा आपको डेफिनेटली यूज होगी MBA CET exam में, जो इस साल नाइन्थ ऑफ मार्च से स्केड्यूल्ड है। अगेन आप में से जो स्टूडेंट ऐसे भी होंगे जो नेक्स्ट ईयर देने वाले, गाइज ये वीडियो आपके लिए भी ऑफकोर्स आपको काम आएगा ही। तो एक थोड़ा सा बेसिक मोटा मोटी टेंटेटिव आइडिया, एक पॉजिटिव माइंडसेट आप अभी से ले सकते हो कि आसान है, कर सकते हो, ठीक है। So yes guys, top seven, yes मैं टॉप सेवन इंपॉर्टेंट थिंग्स का जिक्र यहाँ पे करूंगा जो कि आपको फॉलो करनी चाहिए उस डी डे पे, यानी जिस दिन आपकी एग्जाम है गाइज, उस दिन पर आपने MBA CET के एग्जाम में क्या माइंडसेट, क्या स्ट्रेटेजी, क्या अप्रोचेस को यूज करना चाहिए सो that आपको सक्सेसफुल रिजल्ट मिले, वो ड्रीम स्कोर मिले जो आप चाहते हो। सो यस गाइज, इसकी बात हम करेंगे अब। ऑफ कोर्स गाइज, कोई भी चीज, कोई भी स्ट्रेटेजी तब वर्क करती है जब आपका प्रिपरेशन उतना सॉलिड हो, ठीक है। सो यस, पहले तो इतना इंपॉर्टेंट है कि आपका प्रिपरेशन बहुत तगड़ा हुआ होगा, और नहीं भी हुआ होगा तो अभी आपके पास टाइम है, कौन-कौन से टॉपिक पे फोकस करना चाहिए आपको मालूम होना चाहिए। बेसिकली यहाँ पे अगर आप CET की बात करो तो 200 क्वेश्चन है, जिसमें से यार डोमिनेटिंग सेक्शन लॉजिकल रीजनिंग है। मैंने अपने एक शॉर्ट में कवर भी किया था कि ये CET exam student friendly क्यों होती है, क्योंकि यार यहाँ पे डोमिनेटिंग सेक्शन लॉजिकल रीजनिंग है, 75 क्वेश्चन जनरल एलआर से है ना, जिसको हम ट्रेडिशनल एलआर बोलते हैं, एंड 25 question abstract reasoning guys. Of course 2-3 साल में थोड़ा बहुत रेशियो इधर उधर हुआ है, पहले वो सेम पैटर्न में आता था, लेकिन अब थोड़ा कोई कोई स्लॉट में क्वांट के क्वेश्चन ज़्यादा आ रहे हैं, कोई कोई स्लॉट में 50 क्वेश्चंस क्वांट के होते हैं, है ना, जो जनरली माना जाता है क्वांट के 50, VARC के 50 और logical reasoning including abstract reasoning 100, <laughs> so total 200 question. लेकिन स्लॉट वाइज थोड़ा बहुत चेंज हो रहा है 2-1 साल से, बट एनीवेज मोटा मोटी यही रहेगा। डोमिनेटिंग सेक्शन अगर एलआर है गाइस, तो एलआर वैसे भी स्टूडेंट को ईजी लगता है। तो यार आप लोगों ने प्रिपरेशन तो सॉलिड कर लेनी चाहिए अभी से। अगर आप एलआर के वो जो traditional LR, blood relation, coding decoding series, यार एक दिन में कितने सारे टॉपिक्स उड़ा सकते हो। अगर अभी भी प्रिपरेशन, प्रिपरेशन नहीं करी कर लो। विजुअल रीजनिंग क्या होता है गाइस देख लो एक बार। एब्स्ट्रैक्ट रीजनिंग क्या होता है, सारे ये जो सीरीज फॉर्म में आपको डायग्राम दी जाती है, सिक्स डायग्राम दी है, सेवन्थ आपको गेस करनी है, पाँच डायग्राम दी है, सिक्स आपको गेस कर, गेस करनी है, है ना। तो क्या पैटर्न फॉलो करते हुए डायग्राम चल रही है वो देखो और उस हिसाब से गेसिंग करो। एकदम ऐसे इजी क्वेश्चंस होते हैं guys, logical reasoning, abstract reasoning. Of course VARC में आपका थोड़ा सा तो, अ, पार्ट वोकैब में थोड़ा स्ट्रांग होना ज़रूरी है, थोड़ा आरसी में आपका स्ट्रांग होना ज़रूरी है, ग्रामर आपको आना ज़रूरी है, क्वांट में basic formulas related question at least आपको आ जाए, डीआई से खेलना आपको आ जाए, तो उसमें भी आप अच्छा खासा कर सकते हो। तो यस, मैं मानता हूँ कि cet में वो स्टूडेंट जिनका बेहतरीन प्रिपरेशन हो गया है, ये स्ट्रेटेजी उनके लिए वर्क करेगी। अगेन जिनका बेहतरीन प्रिपरेशन नहीं हुआ है उनके लिए भी क्या है सर, यस इसमें आपको थोड़ा बहुत तो ऑफकोर्स उसका बेनिफिट मिलेगा ही गाइस, ठीक है। सो यस, बिना किसी देरी के शुरुआत करते हैं। सबसे important, always follow 50 in 35 rule while attempting your MBA CET exam. Yes, अब आप बोलोगे सर ये 50 इन 35 रूल ये क्या है? 50 इन 35 रूल MBA CET exam में फॉलो करो गाइस, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। सर ये है क्या? लेकिन ये आपको बोलता है कि आपको टोटल 50 क्वेश्चंस अटेम्प्ट करना है इन 35 मिनट्स। गाइस क्लियर है? आपको कितने क्वेश्चंस अटेम्प्ट करना है? 50 क्वेश्चंस इन 35 मिनट। अच्छा सर कैसे होगा, कैसे होगा? गाइज मैं नहीं बोल रहा हूँ कि आपको सारे के सारे पूरे टाइम लगा के सॉल्व करना है। ऑफ कोर्स मुझे मालूम है 50 के 50 आपसे नहीं होने वाले, बीच में एक आरसी आ जाएगी, आरसी ले लीजिए आपका त-, लंबा चौड़ा टाइम, पजल आ जाएगी कोई एलआर की बड़ी चौड़ी, ठीक है, वही अ-, अच्छा खासा टाइम आपका खा जाएगी, ठीक है, कोई क्वांट के क्वेश्चन में स्टक हो जाओगे। तो गाइज यही चीज़ों से बचना है। जब आपको इन पहले 50 क्वेश्चन में, फर्स्ट 50 क्वेश्चन में गाइज अगर आपको आरसी दिखे, अगर आपको कोई बड़ी सी पजल दिखे, अगर कोई आपको क्वांट का ऐसा क्वेश्चन दिखे जो आपके आउट ऑफ, अ, बॉक्स है, मतलब आपके लिए आउट ऑफ बॉक्स है, ठीक है, आपके लिए आउट ऑफ बॉक्स है, वो, वो टॉपिक आपने नहीं किया है, फॉर एग्जांपल अलजेब्रा आप छोड़ कर आए हो, मॉडर्न मैथ्स आप छोड़ कर आए हो और उससे रिलेटेड क्वेश्चन है, कोई एक बड़ी सी एलआर की पजल है, पजल में आपको मजा आता है करने में, लेकिन गाइज एग्जाम में पजल से स्टार्ट करना या पजल इतने जल्दी उठाना बहुत रिस्की हो सकता है, क्योंकि या सेम विद आरसी, ये बड़ी सी आरसी पढ़ो, पजल पढ़ो, उससे डेटा कलेक्ट करो, क्वेश्चन के आंसर दो, और उसमें अगर मान लो 15-20 मिनट निकल लिए, 10-12 मिनट भी निकल लिए 3 और 4 क्वेश्चन के लिए, तो आपका जो मोरल डाउन होगा ना, यहाँ पहले ही हमें कम टाइम में ज़्यादा क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है गाइस, उसमें आपने पहले ही 3-4 क्वेश्चन के लिए अगर ज़्यादा टाइम वेस्ट कर दिया तो पूरा मोरल डाउन हो जाएगा। गाइज मैंने आगे एक रूल मेंशन किया है कि पहला एक घंटा बहुत मैटर करता है mba cet में, उसकी बात मैं तब करूंगा, लेकिन यस स्टार्ट में आपको 50 इन 35 वाला रूल अप्लाई करना है, जहां पर ये चीज ज-, जैसे जैसे आएंगी, जैसे आरसी आ रही है, पजल आ रही है, सो गाइज इनको छोड़ते, अब छोड़ना कैसे है छोड़ना कैसे है? तो ऑफकोर्स आपको छोड़ना मतलब मार्क फॉर रिव्यू हो सकता है गाइस। देखो मैं बोल रहा हूँ टॉपर्स भी पूरे 200 question as it is solve करके नहीं कर पाते, ठीक है। अगर कर पाते तो 200 आउट ऑफ 200 का टॉपर आ जाता cet का, जो नहीं आता है। क्यों नहीं आता है? रीजन क्योंकि 200 क्वेश्चन तक 150 मिनट में कोई नहीं पहुंच पाएगा गाइस, जहां पर आरसीज पजल जैसे बड़े-बड़े चीज़ें एग्जाम्स में होती है। तो इसीलिए गाइज वहां पर आपको बेस्ट सिलेक्शन मैटर करेगा। तो जो अब आप इत-, इतनी प्रिपरेशन, मैंने कहा ना ये अगेन आपकी प्रिपरेशन पे मैटर करता है। आप प्रिपरेशन कर रहे हो तो आपको पता है कि आपका स्ट्रेंथ कहाँ है। लॉजिकल रीजनिंग में वो जो छोटे-छोटे सिंगल लाइन क्वेश्चन आते हैं ब्लड रिलेशन के, कोडिंग के, सीरीज के, है ना, डायरेक्शन सेंस के, वो उठा लो यार। वो इंग्लिश में तो यार वोकैब के क्वेश्चन जो होते हैं वो उठा लो, वो तो आपको 2-3-4 मिनट में आपको कम से कम 8-10 क्वेश्चन वैसे ही अटेम्प्ट हो जाएंगे, ठीक है। Quants में भी जो आपका अरिथमेटिक अगर स्ट्रॉन्ग है, रेशियो, परसेंट, प्रॉफिट लॉस का नॉलेज अगर स्ट्रॉन्ग है और उससे रिलेटेड क्वेश्चन कोई दिख रहा है, उससे रिलेटेड ज्योमेट्री अगर स्ट्रॉन्ग है, उससे रिलेटेड कुछ दिख रहा है, वो उठा लो। तो गाइज सिलेक्शन बहुत सही करो। और जो क्वेश्चन 50 में से, मैं नहीं बोल रहा हूँ 50 के 50 पढ़ के सॉल्व करके टाइम दे के सॉल्व करो, बस आपने टारगेट रखना है कि हर 35 मिनट में मैं 50 क्वेश्चन तक पहुंच जाऊं। उसमें से कई सारे क्वेश्चन, मैक्सिमम क्वेश्चन कोशिश करो कि सॉल्व करके हो। जो क्वेश्चन सॉल्व करके ना हो, खासकर ये आरसी, पजल, क्वांट या इंग्लिश के वो क्वेश्चन जो आपके आउट ऑफ बॉक्स है, है ना, तो गाइज वो क्वेश्चन आप डेफिनेटली क्या कर सकते हो, तुक्का, गेसिंग, है ना, मटका। तो यस गाइज, अब उस पर कैसे काम करना है वो मैं आगे बताऊंगा, वो आगे बताऊंगा। लेकिन यस मैक्सिमम क्वेश्चन पहले तो आपने अभी से मन में एक क्लॉक चलने दो, वहां पे आपके पास होती भी है तो एक क्लॉक चलने दो, 35 मिनट जैसे खत्म होगा आप 50 क्वेश्चन तक आ जाना चाहिए। सो गाइज अगर मैं बात करूं 35, फर्स्ट 35 मिनट आपने पहले 50 क्वेश्चन कर लिए, अगले 35 मिनट अगले 50 क्वेश्चन तक आ गए। नेक्स्ट देखो, I know guys कि ये आपको सुनने में बड़ा इजी लग रहा है लेकिन करने में इतना इजी है नहीं। और इसीलिए अगेन आप में से कोई स्टूडेंट ये भी सोच रहे होंगे सर आप बोल तो रहे हो लेकिन कैसे होगा 35 मिनट में 50 क्वेश्चन, जो खासकर मॉक अटेम्प्ट कर रहे होंगे वो सोच भी रहे होंगे सर हम तो मॉक्स दे रहे रोज़, हमसे नहीं हो रहा है, कैसे कर पाएंगे अब ये बचे हुए 2-4 दिनों में। सो गाइज मैं फिर से आपको याद दिला दूं, मैं नहीं बोल रहा हूँ 50 के 50 क्वेश्चन पढ़ के करना है। पहले 35 मिनट में 50 क्वेश्चन तक पहुंच जाओ, उसमें मैक्सिमम कोशिश करो पढ़ के करने की, मैक्सिमम, मैं नहीं बोल रहा हूँ पूरे 50। गाइज अगर आप जो क्वेश्चन पढ़ के सॉल्व करके कर रहे हो, मैं मानता हूँ वो 100% एक्यूरेसी से कर रहे हो, तो अगर उसमें दोस्तों, अगर उसमें 30 से 32 क्वेश्चन भी करेक्ट हो जाए विथ 100%, अब मुझे बताओ यार, जहां पर आपको 200 क्वेश्चंस अटेम्प्ट करना था इन मात्र 150 मिनट में, यहां आपके पास कितना पर क्वेश्चन एक मिनट से भी कम टाइम था, एक मिनट से भी कम टाइम था। अब अगर मैं यहाँ पे आपको 35 क्वेश्चन में सिर्फ 30 करेक्ट करने बोल रहा हूँ, सिर्फ 30 करेक्ट जो पढ़कर करना है, थर्टी से लेकर थर्टी टू जो पढ़कर करना है। तो गाइज आपके पास लगभग एक क्वेश्चन के लिए एक मिनट है, बचे हुए ट्वेंटी क्वेश्चन आप तुक्का मारो ना, गेस करो। अभी गेस कैसे करना है, तुक्का कैसे मारना है, उसकी बात हम आगे करेंगे। लेकिन अगर हर इन पचास क्वेश्चन में से अगर आप एक एक मिनट हर क्वेश्चन को देकर वो जो आपका स्ट्रेंथ है, वो जो आपके कंफर्ट जोन में है, वो जिस पर आप प्रैक्टिस करते आए हो, सिंगल लाइन क्वेश्चन, ठीक है, जो आपका टाइम अच्छा खासा सेव करेंगे। पजल में भी ऑफकोर्स जो बड़ी पजल है वो छोड़ सकते हो, वो भी वो स्टूडेंट जो पजल में बहुत ज़्यादा प्रो है, मानते कि नहीं मैं पजल बहुत अच्छी से करता हूँ, मेरी प्रैक्टिस अच्छी है, तो पजल भी सारे ये लंबी चौड़ी बड़ी बड़ी नहीं आएगी गाइस, कुछ पजल ऐसी होगी जो छोटी सी होगी, है ना, छोटी पजल वो आप ले सकते हो। लेकिन अगेन मैं बोलूँगा वो पहले एक घंटे में मतलब फर्स्ट वन आवर बहुत क्रूशियल है गाइस, उसकी बात मैं आगे करूँगा, ठीक है। तो फर्स्ट वन आवर में मतलब तो आप गाइज अगर ये अब 35 मिनट में 30 करेक्ट क्वेश्चन करना है, मान लो मैंने पाँच मिनट दे दिए उन 20 क्वेश्चन को तुक्का मारने के लिए, अब तुक्के में तो पाँच मिनट इनफ है, तुक्के मारने के लिए पाँच मिनट बहुत इनफ है, ठीक है। तो यार मुझे बताओ 120 स्कोर, ये मैं मानता हूँ विथ 100% एक्यूरेसी, क्योंकि आप पढ़ के कर रहे हो, सॉल्व करके कर रहे हो, सो 120 स्कोर तो आपका यहीं पे आ गया, और बचे हुए तुक्के में से निकाल लेना। अगेन आप तुक्के में से सोचोगे सर तुक्के में क्या ही तो प्रोबेबिलिटी होती है, और ये मैं मिनिमम साइड बोल रहा हूँ। जो स्टूडेंट गाइज, जो स्टूडेंट thirty two, thirty two, thirty two, thirty two question करते आएगा, मैं बोल रहा हूँ तीस से बत्तीस क्वेश्चन तो भी आप, क्योंकि तुक्के मारने के लिए गाइज अगर बीस क्वेश्चन को तुक्का मारना है तीन मिनट भी इनफ है, तीन मिनट भी इनफ है। तो अगर आप मैक्सिमम साइड 32 क्वेश्चन 32 मिनट में भी सॉल्व कर लो, पैंतीस मिनट आपको मैं दे रहा हूँ, अगर आप 32 मिनट में 32 क्वेश्चन सॉल्व कर लो, बचे हुए तीन मिनट हम तुक्के के लिए यूज करेंगे, तो भी आपका 130 कितना 128 स्कोर यही हो जाएगा गाइस, ठीक है। 128 स्कोर मतलब आप 120 से 128 स्कोर 100% एक्यूरेसी से अगर लेकर आओ गाइस तो बहुत ईजी है आपको आपका ड्रीम इंस्टीट्यूट मिलना। क्योंकि ये तो अब तक आपने कितने क्वेश्चंस करे हैं, ये आपने 120 या 128 क्वेश्चंस करे हैं, बाकी के बचे हुए जो 72 से 80 क्वेश्चंस है, ठीक है, 72 से 80 क्वेश्चंस, इनमें अगेन तुक्का, सर अच्छा इतने क्वेश्चन तुक्का मारना है, नहीं, ठीक है, ऑफकोर्स बहुत से स्टूडेंट को इससे भी ज़्यादा मारना पड़ता है, लेकिन अगर आपकी प्रिपरेशन अच्छी है तो इससे कम मारोगे, ये मैं आपको बता रहा हूँ, इतने तो आपको करना है। अगर इतने तुक्का भी मारना पड़ा तो मैं आपको बस ऐसे गेसिंग आंखें बंद करके जय माता दी या अक्कड़ बक्कड़ बम्बे वो करने नहीं बोल रहा हूँ, इसमें भी हम लॉजिक अप्रोच यूज़ करेंगे, लॉजिक लगाएंगे कि यार ये सेवेंटी टू एटी क्वेश्चन में अगर तुक्का भी मारना है, वैसे अगर एक क्वेश्चन में पांच ऑप्शन है तो करेक्ट आने की प्रोबेबिलिटी वन फिफ्थ होती है, करेक्ट आने की प्रोबेबिलिटी कितनी होती है, वन फिफ्थ। तो यार अगर मैं 80 का वन फिफ्थ लूँ, मान लो मेरे 80 क्वेश्चन बचे हैं तुक्के के, उसका अगर मैं वन फिफ्थ लूँ तो 16 क्वेश्चन लगभग करेक्ट आने के चांसेस है, ठीक है, मैं प्रोबेबिलिटी वाइज जा रहा हूँ, ठीक है। तो 16 क्वेश्चन, तो 120 में अगर 16 136 स्कोर हो रहा है सर, लेकिन मुझे तो जेबी चाहिए, जेबी के लिए 145 प्लस चाहिए, 150 प्लस चाहिए, सो 145 प्लस तक कैसे जाए? तो गाइज ये तो हमने वो तुक्का स्ट्रेटेजी यूज़ की है जो बिना देखे बिना सोचे समझे अब अक्कड़ बक्कड़ बम्बे वो से कर दिया।
ठीक है। सो वैसे 16 आपको 1/5 प्रोबेबिलिटी मिलती गाइज, लेकिन जब आप वहाँ पे क्वेश्चंस की प्रोबेबिलिटी बढ़ा दो, आंसर्स की गेसिंग की प्रोबेबिलिटी बढ़ा दो, और वो कैसे बढ़ाना है आगे बात करूंगा, ठीक है, तब आपका डेफिनेटली ये 16 क्वेश्चन 25 तक जा सकता है, बराबर, ये 16 क्वेश्चन 30 तक भी जा सकता है, करेक्ट गेसिंग आउट ऑफ 80, ठीक है, और आपका 150 अचीवेबल हो सकता है गाइस। अगेन मैं ये वो स्टूडेंट के लिए बोल रहा हूँ जो अबो एवरेज से लेकर, अ, इंटेलिजेंट तक है, मतलब अच्छा खासा कर चुके हैं, नॉट एकदम बेस्ट एक्सीलेंट, ठीक है, लेकिन अच्छा खासा प्रिपरेशन कर चुके हैं उनके लिए डेफिनेटली जो स्टूडेंट एकदम एक्सीलेंट लेवल में, यानी कि बहुत अच्छी से प्रिपरेशन मॉक वॉक देकर अच्छा खासा उनका अभी स्कोर ये आ रहा है, अभी से ये स्कोर आ रहा है, तो डेफिनेटली गाइज अभी CET आते आते तो जो मैं आपके लिए करेक्ट नंबर बता रहा हूँ वो भी आपका बढ़ने वाला है, ठीक है। ये तो मैं उन अबो एवरेज स्टूडेंट के लिए बता रहा हूँ, लेकिन जो स्टूडेंट प्रो है वो डेफिनेटली 35 मिनट में सिर्फ 30-32 नहीं, कम से कम 35 क्वेश्चन तो करेक्ट करेंगे। हो सकता है वो 35 मिनट का 30 मिनट ही ले 35 क्वेश्चन करेक्ट करने के लिए, तो आपका तो 140 स्कोर यही आ जाएगा, 35, 35, 35, 35, 140 स्कोर तो आपका यही आ जाएगा गाइस, ठीक है। और बचा हुआ फिर आपको कितना 5-10 तो आप आराम से तुक्के से निकालोगे, उसमें भी लॉजिक यूज करके उससे ज़्यादा। गाइज अगेन बोल रहा हूँ, बोलना सुनना बड़ा आसान लग रहा है, करना उतना आसान नहीं है, लेकिन पॉसिबल है, ठीक है, पॉसिबल है, नामुमकिन नहीं है। सो, सो गाइज अगर आप इतना स्कोर करेक्ट लेकर आओ विथ 100% एक्यूरेसी, जहां पर आपने अपने सिलेक्शन, अब गाइज ये चीज मैटर करेगी फ्रॉम स्टूडेंट टू स्टूडेंट, किसी का आरसी स्ट्रांग है, किसी का, अ, अ, लॉजिकल रीजनिंग स्ट्रांग है, किसी का एब्स्ट्रैक्ट रीजनिंग स्ट्रांग है, ठीक है, किसी का क्वांट स्ट्रांग है, क्वांट में भी किसी का डीआई स्ट्रांग है, तो वो आपके हिसाब से मैटर करेगा कि आपने सिलेक्शन क्या करना है। मैं सजेस्ट आपको अभी बोलूंगा, मैं सजेस्ट करूंगा आपको कि आरसी को फर्स्ट 1 आवर में मत हाथ लगाओ, लॉन्ग पजल्स को मत हाथ लगाओ, आउट ऑफ द बॉक्स जो आपने कभी नहीं पढ़े उनको क्यों पढ़ने में टाइम वेस्ट कर रहे हो, ठीक है। अ, खासकर डीआई में भी जो दो दो चार्ट एक साथ में आ जाते हैं ना, एक ही क्वेश्चन में हिस्टोग्राम भी दे दिया, पाई चार्ट भी दे दिया, है ना, टेबल भी दे दिया, हिस्टोग्राम भी दे दिया, उसको भी थोड़ा सा रुक जाओ, पहले एक घंटे में तो हाथ मत लगाओ, लगे तो आपको जस्ट तुक्का मार के आगे बढ़ना है, बढ़ो। और गाइज हाँ, यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट, आप ये मत सोचो कि मार्क फॉर रिव्यू कर देंगे और बाद में पूरा होने के बाद आएंगे, गाइज नहीं, क्योंकि सोचो यहाँ पे ऑनलाइन एग्जाम है, यहाँ पे एक क्लिक में भी प्रोसेस होती है, फिर वो अगले क्वेश्चन पे जाता है, तो वो भी टाइम आप वेस्ट क्यों कर रहे हो? आ, निगेटिव मार्किंग है नहीं, आपको 200 के 200 अटेम्प्ट करना है, तो क्यों रिस्क ले रहे हो, क्यों रिस्क ले रहे हो? सीधा बढ़ो आगे, है ना, सीधा आगे बढ़ो मार्क करके। भले ही जो क्वेश्चन आपको लग रहा है कि नहीं यार ये तो मैं कर ही सकता हूँ, थोड़ा टाइम लेगा, ऐसे क्वेश्चन मैंने बहुत किए, थोड़ा कैलकुलेटिव है, थोड़ा टाइम लेगा लेकिन मैं कर सकता हूँ, तो ऐसे कुछ 4-5 क्वेश्चन आप मार्क फॉर रिव्यू कर सकते हो जो आप डैम श्योर हो कि ऐसे क्वेश्चन मैं कर चुका हूँ, सिर्फ कैलकुलेशन थोड़ा टाइम लेगा, इस पर मैं बाद में आऊँगा।
तो वो भी टाइम हमारे पास आखिरी में मिलने वाला है, क्योंकि अगर आप ठीक से देखो तो अब तक हमारे पास सिर्फ 140 मिनट खत्म हुआ है और हम 200 क्वेश्चन अटेम्प्ट कर चुके होंगे, तो आखिरी में 10 मिनट हमारे पास है। और 10 मिनट क्यों है? बफर के लिए कि कुछ ऊंच नीच ऊपर नीचे एक हाथ इसमें हो जाए, या 35 के जगह 37 लग जाए या 36 लग जाए, तो 10 मिनट हमारे पास है। वो दो चार क्वेश्चन जो आपसे बहुत अच्छे से जुड़े हुए हैं, जो आप कर सकते हो, सिर्फ थोड़ा अभी टाइम कम है इसलिए आप उस पर बाद में आना चाहते हो, तो दो चार क्वेश्चन जो मार्क फॉर रिव्यू करने वाले हैं उनके लिए। बट मेजॉरिटी क्वेश्चन लगे हाथ खत्म करो गाइस, ये बात मान लो, मेजॉरिटी ऑफ क्वेश्चन लगे हाथ खत्म करो, मार्क फॉर रिव्यू के लिए हर बार मत आओ, ठीक है। सो चार पांच क्वेश्चन वो भी जिसमें आप डैम श्योर हो कि ये मेरे से होते ही है, सिर्फ अभी टाइम नहीं और ये थोड़ा सा टाइम लेगा क्वेश्चन, तो उसके लिए आखिरी में हमारे पास टाइम है, क्योंकि जो श्योर शॉट क्वेश्चन है उसको छोड़ना भी नहीं चाहिए। तो यस गाइस, अगर आप 120 से 128 मार्क यहाँ तक लेकर आओ विथ 100% एक्यूरेसी, तो गाइज आपको समझ में आया 50 इन 35 का रूल, हर 35 मिनट में 50 क्वेश्चन तक आपकी रीच जानी चाहिए, रीच पहुंचना चाहिए, ठीक है। सारे के सारे सॉल्व करके पहुंचना है नहीं, ये मैं नहीं बोल रहा हूँ, ये पॉसिबल भी नहीं है। 200 के 200 क्वेश्चन मैंने कहा जो 100% टेलर आने वाला है, है ना, रैंक 1 ऑल इंडिया, वो भी 200 क्वेश्चन पूरे सॉल्व करके नहीं करने वाला है, बिलीव मी। तो यस, उसके लिए आपको डेफिनेटली यहाँ पर बेस्ट वे क्या है कि वो आपकी जो स्ट्रेंथ है, और मैंने कहा ये स्टूडेंट टू स्टूडेंट मैटर करेगा, तो ये रूल को मैं समराइज कर रहा हूँ गाइस कि जो आपकी स्ट्रेंथ है वो वाले क्वेश्चन उठाओ हर पहले 50, हर पहले 50, हर पहले 50, हर पहले 50 के स्लॉट में, ठीक है। फर्स्ट 50 का स्लॉट, देन सेकंड 50 का, थर्ड 50 का, फोर्थ 50 का, और उन 50 में से मेक श्योर कि 30 से 32 क्वेश्चन तो आप सॉल्व करो। ऑन एन एवरेज एक क्वेश्चन को 1 मिनट, और यस लेवल ऑफ डिफिकल्टी इसकी कम है, CAT के कंपैरिजन में काफ़ी कम है, तो आप वो तो माइंडसेट रख सकते हो कि 1 मिनट में आप एक क्वेश्चन कर सकते हो। मैंने कहा ना वो कैप के क्वेश्चन तो यार 3 मिनट में 8-8 10-10 क्वेश्चन हो जाते हैं, ये भी मैं मिनिमम साइड बोल रहा हूँ। Synonym, antonym, fill in the blank, उनके लिए क्या टाइम लगना है यार, अगर आपका वो पार्ट स्ट्रॉन्ग है तो, ठीक है। तो यस, वो क्वेश्चन आप तीन-तीन मिनट में 10-10 क्वेश्चन कर सकते हो। वो टाइम बचाकर एक हाथ कौन का क्वेश्चन अगर 1 मिनट की जगह सवा मिनट डिमांड कर भी रहा है तो दे दो, अगर इजी है कर सकते हो तो दे दो, क्योंकि वहाँ आप टाइम बचा ही चुके हो वो कैब में। लॉजिकल रीजनिंग के कुछ कुछ एब्स्ट्रैक्ट रीजनिंग वाले, ऑफकोर्स एब्स्ट्रैक्ट रीजनिंग के मोटा मोटी 25 क्वेश्चन होते हैं। अगर मैंने कहा है थोड़ा सा स्लॉट वाइज अभी चीज़ें बदल रही है, है ना, 2-1 साल से, लेकिन फिर भी अगर मान लो अप्रोक्सीमेटली 25 क्वेश्चन होते हैं तो उसमें से गाइस 12 से 13 क्वेश्चन तो आंखों से, अखियों से सॉल्व करने वाले होते हैं कि बस आंखों से आप देख लो कि समझ जाते हैं, अरे हाँ यार यहाँ तो ये पैटर्न बन रहा है, इस पैटर्न की नेक्स्ट फिगर वो आएगी, है ना, या ये यहाँ पे ऑड, अगर ऑड मैन आउट है उसमें से तो ये तो यार सब एक जैसे पैटर्न फॉलो कर रहे हैं, ये थोड़ा सा अलग हमें आंखों से दिख रहा है। तो ऐसे क्वेश्चन आपका आंखों से कुछ ही सेकंड्स में आंसर देने वाले क्वेश्चंस होंगे। वो टाइम बचाकर आप कोई ऐसी छोटी सी पजल आपने ले ली है जो थोड़ा सा टाइम ले रही है, लेकिन आप डैम श्योर हो कि इसका आंसर आप निकाल रहे हो, तो ले लो, देन ले लो, वो आप अपने हिसाब से डिसाइड करो। अब डिसाइड करने के लिए क्या करना है गाइज, कम से कम अभी जितने दिन बचे ना मॉक्स दो इसी स्ट्रेटेजी से।
आप डायरेक्ट डी डे पे जाओगे और ये स्ट्रेटेजी अप्लाई करोगे मुश्किल होगा। इसलिए मैं आप सबको सजेस्ट करूंगा, वो स्टूडेंट जिनकी तगड़ी प्रिपरेशन हुई है, वो जिनकी नहीं हुई है, डजेंट मैटर। जो जो स्टूडेंट ये वीडियो देख रहे हो गाइज, ये स्ट्रेटेजी अभी जितने भी दिन आपके पास है आपके स्लॉट तक आने में, जितनी हो सके फुल लेंथ मॉक दो विद द सेम स्ट्रेटेजी, ठीक है। तुक्का भी मार के, जो मैं तुक्के की स्ट्रेटेजी बताने वाला हूँ, तुक्के की हालांकि कोई स्ट्रेटेजी नहीं होती है, टेस्टेड प्रूवन स्ट्रेटेजी कुछ नहीं होती है, ये तो वो स्ट्रेटेजी है जो मुझे लगता है जो कहीं ना कहीं हेल्प करेगी। एक, अ, इतने साल से जो स्टूडेंट से कांटेक्ट होते हैं, स्टूडेंट्स के हिसाब जो टॉपर्स टॉपर स्टूडेंट्स आते हैं, उन्होंने भी ये चीज़ को, अ, अगेन थोड़ा सा क्या बोलेंगे हम, वैलिडेट किया है कि हाँ सर ये चीज़ें काम आ रही है एग्जाम में, मॉक्स में भी हमको फ़ायदा हो रहा है, मॉक्स में भी थोड़ा सा स्कोर बढ़ रहा है। तो वो वाले बातें बताऊंगा गाइज, लेकिन फिर से अगेन आगे जो भी मैं तुक्के की बातें बताऊंगा, गेसिंग की बातें बताऊंगा, वो टेस्टेड एंड प्रूवन नहीं है, डिस्क्लेमर, ठीक है, वो टेस्टेड एंड प्रूवन नहीं है। सो यस, तो I hope ये सबसे सात रूल में से सबसे इंपॉर्टेंट रूल ये था कि आपने 50 इन 35 रूल फॉलो करना है, जिसमें 140 मिनट में 200 क्वेश्चन तक आपकी रीच जानी चाहिए, और वो एकदम 140 मिनट के बाद नहीं देखना है। आपने क्या देखना है, हर 35 मिनट में चेक करना है 50 क्वेश्चन तक पहुंचे, बहुत बढ़िया, अगर पहुंच रहे हो तो सुपर्ब है गाइस। उसमें से कोशिश यही करना है कि 30 से 32 क्वेश्चन मिनिमम, 30 से 32 क्वेश्चन, जहां पर ऑन एन एवरेज एक क्वेश्चन के लिए एक मिनट ही बोल रहा हूं मैं, जो cet में पॉसिबल है अगर सही सिलेक्शन करो तो, तो 30 से 32 क्वेश्चन आप अपने दम पर सॉल्व कर कर विथ 100% एक्यूरेसी करोगे। अगर ड्रीम कॉलेज चाहिए, ड्रीम स्कोर चाहिए तो इतना करना होगा। और ये वैलिडेट करने के लिए, ये हो रहा है कि नहीं चेक करने के लिए, बचा हुआ जितना भी दिन है अब आपको मॉक्स देनी है, और ये cet जो भी आप उस स्ट्रेटेजी को अप्लाई करने वाले हो पहले ही उसको उसमें प्रो बनना है, ठीक है। ये स्ट्रेटेजी से करते चलो, तब जाके वो एज it is आप एग्जीक्यूट कर पाओगे। सेम डे पे स्टार्ट करोगे नहीं होगा। तो हर 35 मिनट के बाद एक बार नज़र घुमा लो कि हाँ हो गया, मैं 50 क्वेश्चन तक पहुंच गया, बहुत बढ़िया, इसमें से मैंने सॉल्व कितना किया है। हाँ, मॉक टेस्ट बस देने के लिए दो मत, होने के बाद उसको एनालाइज भी करो कि क्या वाकई में मैंने 35 को मिनट में 50 क्वेश्चन तक पहुंचा था, if yes तो क्या उन 50 में से वाकई में 30 से 32 क्वेश्चन मैंने अपने दम पे सॉल्व किए थे विथ 100% एक्यूरेसी, है ना। बचे हुए 20 क्वेश्चन के लिए आप तुक्का मार सकते हो, जहां पर मैंने आपको टॉपिक बताया कि जनरली ये होने चाहिए, but again it varies from student to student. कोई कोई स्टूडेंट सर मेरे को पजल या आरसी तो मेरा सबसे स्ट्रॉन्ग पॉइंट है इस पूरे एग्जाम में, तो आपके लिए थोड़ा रूल बदल सकता है गाइस, लेकिन मोटा मोटी on an average maximum student को तो मैं यही बोलूंगा कि ये चीज़ें भले ही आपकी स्ट्रेंथ हो, बट पहले एक घंटे में मत उठाओ, पहले एक घंटे मत उठाओ, उन पे आप लगे तो टिक करते चलो, है ना। मैंने ये भी बोला है कि आपको सब मार्क फॉर रिव्यू नहीं करना है। जो 4-5 क्वेश्चन मान लो एक आध आरसी जो छोटी और आपको लग रहा है कि यहाँ तक इसको आप कर ही लोगे, उसको मार्क फॉर रिव्यू कर दो। एक कोई छोटी पजल उसको कर दो, या कोई क्वांट के 2-3 क्वेश्चन जो आपको आते हैं, थोड़ा कैलकुलेशन ज़्यादा है लेकिन आप कर सकते हो, डैम श्योर हो, तो उसको मार्क फॉर रिव्यू कर दो। ऐसे चार पांच क्वेश्चन ठीक है, बाकी लगे हाथ तो आंसर देते चलो, जो तुक्का मार रहे हो उनको भी। अब कैसे देना है उसकी बात हम आगे करेंगे। So yes guys, answer each and every question. ये रूल तो सिंपल है, ये तो बताने की जरूरत नहीं है, बच्चा बच्चा जानता है, cet exam है, सो सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करने ही है। 200 क्वेश्चन पूरे के पूरे अटेम्प्ट होने चाहिए, निगेटिव मार्किंग नहीं है, यहाँ एक भी क्वेश्चन छोड़ना पाप है, ठीक है। तो हाँ, बस एग्जाम प्रेशर में या पता नहीं वो फ्लो फ्लो में आप भूल जाते हो, तो ये चीज़ back of the mind exam centre में जैसे पैर रखो वैसे लेकर चलना है कि मुझ-, मुझे इस एग्जाम में each and every question start attempt करना है। और डेफिनेटली अगर ये रूल को फॉलो करोगे ना गाइज, तो आप करोगे ही, क्योंकि ये रूल ही ये बोलता है कि आपको पहले 35 मिनट में 50 क्वेश्चन तक पहुंचना है, रीच करनी, वो भी टिक करते हुए, टिक करते हुए। हार्डली मैं बोल रहा हूँ 200 में से हार्डली 5 क्वेश्चन रखो आप मार्क फॉर रिव्यू, 5 से 6 क्वेश्चन बस, 200 में से बोल रहा हूँ, हर 50 में से नहीं बोल रहा हूँ, 200 में से, ठीक है। 5 से 6 क्वेश्चन, वो भी कब, जब आखिरी में 10 मिनट हमें मिलने वाले हैं, तो 10 मिनट हमने इसमें से कुछ गड़बड़ हुई तो बफर के लिए भी रखा है, साथ में वो मार्क फॉर रिव्यू क्वेश्चन के लिए भी, जिसमें आप डैम श्योर हो। बाकी पूरे 50 क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करते चलना है, 30 से 32 खुद के दम पे 100% एक्यूरेसी से, और बचे हुए तुक्के से। अब तुक्के कैसे, आगे बात करेंगे। तो ये तो हो गया, ईच एंड एवरी क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करना है। अब आई गाइज इस वीडियो की सबसे सेकंड इंपॉर्टेंट बात कि आपको गेसिंग करना है, बट रैंडम गेसिंग नहीं, क्योंकि मैंने आपसे अभी बोला गाइज, अगर आप रैंडम गेसिंग करोगे तो उसकी प्रोबेबिलिटी कितनी होती है, 1/5। अगर 5 ऑप्शन है 1/5, 4 ऑप्शन है 1/4, 3 ऑप्शन है 1/3, ये आपको तो बेसिक प्रोबेबिलिटी आती होगी। तो अगर 5 ऑप्शन है cet में तो 1/5 इसकी प्रोबेबिलिटी है। तो मान लो अगर आपने अपने दम पे 120 मार्क भी ले लिए, एक एवरेज अबो एवरेज स्टूडेंट की बात कर रहा हूं मैं, ठीक है, 120 मार्क्स भी ले लिए, बचे हुए 80 क्वेश्चन में 1/5 प्रोबेबिलिटी आपको sixteen, one thirty six, not at all bad score, super score, best score. इस पे आप पुम्बा, वेलिंगकर जैसी कॉलेज को, अ, टारगेट कर सकते हो 136 प्लस स्कोर पे, ठीक है। सो गाइज आप ये स्कोर बुरा नहीं है, जो कि टॉप कॉलेज है J B I M S, yes, उसके लिए थोड़ा सा कम है, सिद्धम उसके लिए कम है, ठीक है। लेकिन गाइज पुम्बा, सी ओ ई पी, वेलिंगकर, इन इंस्टीट्यूट को आप टारगेट कर सकते हो इस स्कोर पे, ठीक है, इस स्कोर पे इन इंस्टीट्यूट को आप टारगेट कर सकते हो। सो ये बुरा बिल्कुल नहीं है, टॉप 5 में से कोई इंस्टीट्यूट आपको जरूर मिल जाएगी। लेकिन दोस्तों, लेकिन अगर आपको मैं इससे बेहतरीन चीज बोलूं कि क्यों बचे हुए 80 क्वेश्चन में से आप 150 समझ रहे हो, क्यों ना हम ऑप्शन एलिमिनेशन से जाएं। जरूरी थोड़ी कि हर 5 ऑप्शन में से सारे ऑप्शन ऐसे इक्वल आंसर बनने की प्रोबेबिलिटी रखते होंगे। हम ये बात जरूर मानते हैं कि अगर 5 ऑप्शन है, 5 में से अगर हमें एक ही ऑप्शन सिलेक्ट, एक ही ऑप्शन करेक्ट होता है तो प्रोबेबिलिटी 1/5 हुई।
तो अगर मैं 80 क्वेश्चन को अंधाधुंध तुक तुक्का मारूंगा आंखें बंद करके, जय माता दी अक्कड़ बक्कड़, तो डेफिनेटली आप वन फिफ्थ प्रोबेबिलिटी से कैलकुलेशन कर सकते हो। लेकिन गाइज कई चीज़ें होती है गेसिंग में जो आपको याद रखनी है, जो आपको ऑप्शन एलिमिनेशन में हेल्प करेगा। अगर मान लो मैं बताऊं ये दो ऑप्शन तो आंसर हो ही नहीं सकते, तो आपकी प्रोबेबिलिटी सीधा वन थर्ड पर आ गई ना, सीधी आपकी प्रोबेबिलिटी वन थर्ड। चलो दो छोड़ो, मैं अगर एक एक ऑप्शन भी एलिमिनेट कर दूं, एक ऑप्शन भी कि किसी रीजन के वजह से ये ऑप्शन हो ही नहीं सकता, अब क्या रीजन है वो बात हम आगे करेंगे, तो किसी रीजन की वजह से ये आंसर हो ही नहीं सकता। तो गाइज अब आपकी मतलब ये आंसर पक्का रेस से बाहर है, आउट ऑफ द रेस। तो अब आपके पास चार ऑप्शन, उसमें से एक करेक्ट है, तो वन फोर्थ is the probability. So 80 का वन फोर्थ कितना होता है गाइज, 20। तो मुझे बताओ जो आपका स्कोर 120 आया था वो भी मैं मिनिमम साइड बोल रहा हूँ, है ना, 120 स्कोर मिनिमम साइड, उसमें अब आपका 20 ऐड हो गया, 140 हो गया, बेस्ट स्कोर हो गया। कहीं तो आप सिद्धम के करीब जा रहे हो, है ना, सिद्धम के करीब जा रहे हो, उसमें से भी एक ऑप्शन और एलिमिनेट कर दो, ये प्रोबेबिलिटी वन थर्ड हो जाएगी, वन थर्ड हो जाएगी, आप लगभग सिद्धम तक पहुंच गए, ठीक है। ये भी तब जब आप सिर्फ 120 क्वेश्चन करेक्ट अटेम्प्ट कर रहे हो। हालांकि मैंने आपको बोला है कि 120 तो मैं मिनिमम साइड बोल रहा हूँ, मैक्सिमम 32 भी कर सकते हो, तुक्के मारने के लिए 3 मिनट इनफ है, है ना। तो 35 में से 3 मिनट अगर मैं तुक्कों के लिए दे दूं, बचे हुए 32 मिनट 32 क्वेश्चन नहीं कर लूंगा, अगर आपकी प्रिपरेशन अच्छी है तो। अगेन मैंने स्टार्ट में ही, वीडियो स्टार्ट करने से पहले ही बोला था कि इसके लिए आपकी प्रिपरेशन सही होनी ज़रूरी है। अगर आप टॉप की इंस्टीट्यूट टारगेट कर रहे हो, टॉप 5 इंस्टीट्यूट जो cet में आती है, J B I M S, Sydenham, Welingkar, Pumba, C O E P, S I S, तो गाइज उसके लिए आपको ये, अ, अटेम्प्ट करना विथ 100% एक्यूरेसी ज़रूरी है, ठीक है। तो वो टारगेट कर रहे हो तो आपकी प्रिपरेशन सही चाहिए, और प्रिपरेशन सही है तो ये ज़रूर अचीवेबल है। 35 में से 3 तुक्के के लिए गए, बचे 32 मिनट, 32 क्वेश्चन, 128 स्कोर वही हो गया, 128 वही हो गया। अगर आप अब ऑप्शन से एलिमिनेट करते हुए अगर 1/4 प्रोबेबिलिटी से भी जाओ, 1/4, तो गाइस आप देख लो 72 का 1/4, अगर आपने 128 स्कोर ले लिया, ये 120 की बात तो मैं कर चुका हूँ, अब 120 अगर लिया, बचे हुए क्वेश्चन 72, उसका 1/4 कितना होता है, उसका गाइस 1/4 होता है 18। देख लो आपका स्कोर हो गया 146, सिद्धम के आराम से लाइन में आ गए। अगर लक अच्छा है या कैटेगरी है तो आपको तो J B I M S भी मिल गया, ठीक है। J B I M S 145 plus में मिल जाता है, 150 प्लस में थोड़ा सा चांसेस श्योर शॉट हो जाते हैं, 150 प्लस में श्योर शॉट हो जाते हैं, बट 145 प्लस में भी स्टूडेंट को मिल चुका है। वो डिपेंड करता है कि cet इस साल कैसी आई है, किस तरह से नॉर्मलाइजेशन हुआ है, कितना टफ आया है, कितना ईजी आया है। तो वैसे देखे जाए तो ये स्कोर भी आपको J B I M S दिला देगा, ठीक है। लेकिन गाइस अगेन आप थोड़ा सा आगे का अपर लिमिट लेके ही चलो। तो यस, ये स्कोर तो दिला देगा, बट 150 प्लस अगर श्योर शॉट है तो वहां तक का टारगेट रखो। 150 plus should be your target in CET। अगर आप बहुत अच्छी से मेहनत प्रिपरेशन करते आ रहे हो, दिन रात एक करते आ रहे हो, तो उतना आप एक्सपेक्ट कर सकते हो और उतना आप डिजर्व भी करते हो। चलो गाइस, सो अब बात करते सर आपने बोल तो दिया कि चलो हमें ऑप्शन एलिमिनेशन करना है और इस हिसाब से हम फिर अपनी प्रोबेबिलिटी जो है गेसिंग की वो करेक्ट कर सकते हैं। सर ये ऑप्शन एलिमिनेशन क्या होते हैं गाइज? अब मैं जो बताने वाला हूँ, अब मैं जो बताने वाला हूँ कि ऑप्शन एलिमिनेशन की क्या-क्या टेक्निक्स है, ये एक बहुत बड़ा डिस्क्लेमर देके बताऊंगा कि ये each and every technique tested and proven नहीं है। ये करने से ये होगा ही, मैं नहीं बोल रहा हूँ, मैं बिल्कुल नहीं बोल रहा हूँ कि ये जो जो चीज़ें मैं बोल रहा हूँ ये करने से आपका गेसिंग करेक्ट होगा ही, लेकिन हाँ इफेक्टिव ज़रूर है, है ना, चांसेस बहुत है होने के, करेक्ट होने के, ठीक है। और ये एक ओवरऑल इतने सालों से जो जो पढ़ाते आ रहे हैं, जो टॉपर्स बात करते हैं मॉक देते समय, एग्जाम के बाद, रिजल्ट के बाद, उनसे भी एक आया हुआ फीडबैक कि हाँ सर ये चीज़ें ज़रूर बहुत काम आ रही है। तो गाइज कभी कभार क्या होता है ना, जैसे कि सिमिलर ऑप्शंस, सिमिलर ऑप्शंस क्या होता है, कभी कभार अगर एक आंसर है, अ, 18, एक एक ऑप्शन है 17, एक है 16, एक है माइनस सिक्सटीन और एक है, अ, 13, ठीक है। तो गाइस जब ऐसी कोई चीज़ें हो जाती है ना, तो हो ना हो आंसर इनमें से होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। अगेन मेरे ईच एंड एवरी वर्ड पे फोकस करना, मैं नहीं बोल रहा हूँ कि फिर आंसर होना हो इन्हीं में से होता है ना, इन्हीं में से होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। तो in that case make sure कि आप जो भी गेस करो, अगर आप आंखें बंद करके करोगे, अक्कड़ बक्कड़ से करोगे, है ना, तो आप डेफिनेटली किसी भी, भी कर दोगे, विच इज कंप्लीटली रॉन्ग। इसलिए मैं बोल रहा हूँ रैंडम गेसिंग से मत जाओ। रैंडम गेसिंग से जाना है तो 3 मिनट में 20 क्वेश्चन नहीं यार, 3 मिनट में 70-80 क्वेश्चन हो जाएंगे। हमें रैंडम गेसिंग नहीं, हमें गेसिंग भी लॉजिक से जाना है। तो इसीलिए भले ही क्वेश्चन मत पढ़ो, लेकिन ऑप्शन आपको दिख रहा है, जहां पर अगर मान लो क्वांट का कोई क्वेश्चन है जहां पे इस तरह से ऑप्शन है और ऐसे कोई ऑप्शन दिए ना, तो I will suggest, I will suggest कि इन दोनों में से किसी एक पे टिक करना, अगर आपने क्वेश्चन बिल्कुल नहीं पढ़ा है तो, या आपके पास बिल्कुल टाइम नहीं पढ़ने का, या वो उस टॉपिक में से आता है जो out of the box, starting में बात करी थी ना मैंने, आउट ऑफ द बॉक्स जो आपने आज तक कभी नहीं किया, मतलब आप 10 बार भी क्वेश्चन पढ़ लो तो आपके लिए तारे ज़मीन पर है, है ना, यानी लेटर्स आर डांसिंग वाली बात। तो इन that case इन दोनों में से किसी पे कर देना। तो कभी-कभार सिमिलर ऑप्शंस होते हैं विथ अपोजिट साइन, और अगर ऐसा कुछ हो तो चांसेस बढ़ जाएंगे, ठीक है। तो इन that case आपकी प्रोबेबिलिटी सीधा 1/2, मतलब आधी हो जाती है। ऐसे अगर 4 क्वेश्चन भी आए तो उसमें 2 करेक्ट आने के चांस बढ़ जाते हैं, है ना। 1/5 से तो 4 में 0 चांस है, लेकिन वन, वन अगर इस तरह से जाओ और ऐसे 4 में से अगर 2 क्वेश्चन भी सही आ गए तो बहुत बढ़िया ना यार।
सो गाइस अगेन ये ईच एंड एवरीथिंग क्या है, ये मानी हुई है, इतने कई बारी इफेक्टिव साबित हुई है, लेकिन टेस्टेड एंड प्रूवन नहीं है, ठीक है। हो सकता है 18 आंसर रहे, ठीक है। तो यहाँ पर लेकिन अगर आपको कुछ भी नहीं आता, पढ़कर करोगे तो फिर तो सवाल ही नहीं इन सारी बातों का। लेकिन अगेन मैंने कहा cet में जो जेबी का फर्स्ट सीट लेने वाला है वो भी तुक्के मारने वाला है, डेफिनेटली कंपैरेटिवली आपके कम, या आप में से कोई जेबी वाला बंदा होगा तो उससे बाकी स्टूडेंट कम करने वाले हैं, ठीक है। तुक्के जो है वो ज़्यादा मारने वाले हैं और, अ, 100% एक्यूरेसी से कम अटेम्प्ट करेंगे वो स्टूडेंट जो थोड़े से अबो एवरेज है लेकिन एक्सीलेंट लेवल तक नहीं है। बट वो बंदा जो जेबी का फर्स्ट सीट लेने वाला है, हो सकता है आप में से हो, या जेबी लेने वाला है, ठीक है, कोई भी नंबर का मैटर नहीं करता, बट जेबी लेने वाला है, तो वो डेफिनेटली तुक्के कम और अटेम्प्ट ज़्यादा करेगा। जो फर्स्ट मैंने बोला ना 1535, उसमें हो सकता है वो 40 तक भी अटेम्प्ट कर ले, 40-40 भी अटेम्प्ट कर ले, या 35-35 भी अटेम्प्ट कर ले, करेक्ट 35 मिनट में 35 अटेम्प्ट कर लेगा। ऑन एन एवरेज एक मिनट एक क्वेश्चन भी नहीं लगेगा उसको, 1-2 मिनट वो तुक्के के लिए रखेगा, हो गया, ठीक है। तो 35 अगर करेक्ट कर रहा है तो 140 स्कोर तो वही हो गया, तुक्के से तो आराम से 10 मिल जाएँगे, तुक्का भी वो लॉजिकली मारेगा, स्मार्टली ही मारेगा, तो उतना तो वो ले लेगा, ठीक है। सो यस गाइस, बोलने के लिए आसान है, करने के लिए मुश्किल है, उसके लिए इतने दिनों की प्रिपरेशन बहुत मैटर करेगी, ठीक है। चलो फिर से गाइस, जो एक्सट्रीम वैल्यूज होती है ना, मान लो चार ऑप्शन दिए हैं, चार में से दो ऑप्शन बहुत ही एक्सट्रीम है या एक कोई तो ऑप्शन बहुत ही एक्सट्रीम है। फॉर एग्जांपल, अ, कोडिंग डिकोडिंग का क्वेश्चन है, ठीक है, उसमें एक ऑप्शन है साउथ वेस्ट, एक एक ऑप्शन है साउथ ईस्ट, एक ऑप्शन है नॉर्थ ईस्ट, एक ऑप्शन है नॉर्थ वेस्ट, एक ऑप्शन है साउथ। गाइस कहीं ना कहीं ये चार ऑप्शन एक जैसा दावा कर रहे हैं, यानी कि आपका जो भी डायरेक्शन है ये मेन डायरेक्शन के बीच में कहीं तो होने के चांसेस है, north east, north west, south east, south west, ठीक है। लेकिन ये एक ऑप्शन बड़ा एक्सट्रीम जा रहा है, ऑड मैन आउट जा रहा है, तो इसको आप इग्नोर कर सकते हो। In that case, in that case इसको आप इग्नोर कर सकते हो। कहीं ना कहीं यहाँ पे प्रोबेबिलिटी फिर से क्या बन जाती है, 1/4। प्रोबेबिलिटी क्या बन जाती है गाइस, 1/4। चमक रहा है गाइस एवरीवन। अगेन ये चीज़ क्वांट में भी हो सकती है, है ना, क्वांट में भी हो सकती है। एक ऑप्शन है 215, एक ऑप्शन है 218, एक ऑप्शन है 220, एक ऑप्शन है 432, एक ऑप्शन है, अ, 618। अब कहीं ना कहीं यार यहाँ पे हमें जब दो तीन ऑप्शन लगभग क्लोज दिख रहे हैं तो हो सकता है आंसर इन्हीं के बीच में कहीं तो होने के चांसेस है। फिर से बता रहा हूँ, चांसेस है। ये दो वैल्यूज हमें काफी एक्सट्रीम दिख रही है। जरूरी नहीं एक्सट्रीम वैल्यू सिर्फ एक हो, कभी-कभी दो हो सकती है, कभी-कभी बिल्कुल भी नहीं हो सकती। अब बिल्कुल जब नहीं हो सकती गाइज, अगर मान लो एक ऑप्शन ऐसा है 10, एक ऑप्शन है 12, एक ऑप्शन है 14, एक ऑप्शन है 16, एक ऑप्शन है 18। सर अब इसमें तो कोई भी एक्सट्रीम नहीं। अब यहाँ पे आपका प्योर जय माता दी काम आएगा। फिर प्योर जय माता दी। यहाँ पे इन that case आप कुछ नहीं कर सकते हो, तो कोई नहीं ना यार, अगर एक हाथ दो या दस पंद्रह बीस क्वेश्चन में अगर वन फिफ्थ प्रोबेबिलिटी आ रही है, बचे हुए साठ क्वेश्चन में अगर आप अपनी प्रोबेबिलिटी one half one third one fourth तक भी कर रहे हो तो ऑन एन एवरेज आपकी प्रोबेबिलिटी ओवरऑल मिला भी लो तो एवरेज प्रोबेबिलिटी आपकी वन थर्ड तक आ रही है, विच इज़ गुड। कोई क्वेश्चन में आपने लिटरली सिर्फ दो ऑप्शन रखे, कोई क्वेश्चन में लिटरली बस तीन ऑप्शन रखे, कोई में चार रखे जहां पे आप गेस कर रहे हो, तो आपकी प्रोबेबिलिटी, और किसी किसी में पांच भी रहेंगे, तो ऑन एन एवरेज आपकी प्रोबेबिलिटी कहीं तो दो है, तीन है, चार है, पाँच है, तो एवरेज क्या हुआ तीन और चार के बीच में, यानी वन थर्ड वन फोर्थ के बीच में, तो अस्सी में से वन थर्ड या वन फोर्थ के बीच में कितना होता है, है ना, जो भी होता है, अगर एटी क्वेश्चंस में से वन फोर्थ लूँ बीस क्वेश्चन, और अगर मैं वन थर्ड लूँ गाइस तो ये कितना हो गया ट्वेंटी सेवन पॉइंट, तो अगर मैं पच्चीस क्वेश्चन भी करेक्ट मान लूँ बीस और सत्ताईस के बीच में तो भी बहुत है, चौबीस क्वेश्चन भी करेक्ट मान लूँ तो भी बहुत है, है ना। तो हमारा स्कोर सीधा वन फोर्टी फाइव जा रहा है, वन ट्वेंटी विथ हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी, ये तो मैं हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी बोल रहा हूँ, प्लस अगर मैं पच्चीस क्वेश्चन भी ले लूँ तो हमारा स्कोर जा रहा है वन फोर्टी फाइव गाइस। चीज़ें बहुत सही ढंग से करो तो आसान है, और इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि स्टार्ट उसी दिन मत करना जिस दिन एग्जाम है। अभी आपके पास जो तीन चार दिन है, अब तक अगर एक भी मॉक नहीं दी होगी या कई सारी मॉक दी होगी, डजेंट मैटर, लेकिन इस स्ट्रेटेजी से अब मॉक देना शुरू करो। और अब तक अगर आप मॉक में तुक्के नहीं मार रहे होंगे तो अब तुक्के भी मारो, लेकिन इसी स्ट्रेटेजी से, सो that आपको, और बट मॉक के बाद मैंने जैसे कहा एनालाइज करना कि वो कौन से बराबर पैंतीस में से तीस क्वेश्चन थे जो आपने हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी से करे, थर्टी टू क्वेश्चन थे जो आपने हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी से करे, और वो कौन से क्वेश्चन थे जो आपने तुक्कों से, लेकिन लॉजिकल तुक्कों से सॉल्व किए और उसमें से कितना करेक्ट आया, क्या प्रोबेबिलिटी बन रही है उससे गाइज एक और लगभग वही मिरर इमेज होता है आपके फाइनल सीईटी रिजल्ट का। अगर आप मॉक सही स्ट्रेटेजी, हाँ रैंडमली दे रहे हो तो फिर ऑफकोर्स फिर आप कंपेयर नहीं कर सकते हो, लेकिन अगर सही स्ट्रेटेजी से दे रहे हो मॉक्स, वो भी रिलीवेंट मॉक जो बिल्कुल सीईटी लेवल की है, और सीईटी भी फाइनली अगर आप दे रहे हो तो लगभग जो स्कोर है वो कहीं ना कहीं ऊपर नीचे मैच होता ही है, ठीक है। सो ये सारी चीज़ें हैं गाइस। अगेन कई कई ऑप्शन में ये दो बातें होती है, अ, एक ऑप्शन कुछ तो दिया होता है, बी ऑप्शन कुछ तो दिया होता है, सी ऑप्शन दिया होता है, both A and B, both A and B. Guys कहीं ना कहीं ऐसा ऑप्शन अगर दिखा ना तो इसके चांसेस बढ़ जाते हैं, अगेन चांसेस बढ़ जाते हैं, डजेंट मीन कि यही आंसर होगा। एक ऑप्शन है ए बी सी, एक ऑप्शन है डी कुछ तो, ए ई कुछ तो, बट एक जगह बोथ ए एंड बी लिखा है या बोथ बी एंड सी लिखा है या बोथ ए एंड सी लिखा है, तो ऐसे केस में इसके ऑप्शन के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो आप अगर बिल्कुल पढ़े नहीं हो या ना पढ़ने का आपके पास टाइम ही नहीं है, खासकर ऐसी चीज़ें पजल्स में आती है, है ना, कभी कभार ए दिया होता है, बी दिया होता है, सी दिया होता है, डी दिया होता है और ई दिया होता है, ऑल ऑफ these.
All of the above, all of this. Guys ऐसे क्वेश्चन में अगर आपने बिल्कुल पढ़ने का टाइम नहीं है तो मैं बोलूँगा रैंडम तुक्का मारने से अगर ऐसी कुछ दिख रही है बोथ ए एंड बी या ईदर ए और बी, ठीक है, बोथ ए एंड बी के जगह कभी कभार ऐसा भी हो सकता है ईदर ए और बी, ईदर सी और डी, या फिर ऑल ऑफ दीज, ऐसी कुछ चीज़ें दी होती है, तो कहीं ना कहीं इनके चांसेस गाइज हमेशा ज़्यादा होते हैं। ये मेरा एक मानना है। और ओवरऑल जो इतने सालों से स्टूडेंट से वार्तालाप होता है, खासकर वो जो अच्छा रिजल्ट लाते हैं उनके फीडबैक से भी ये चीज़ मैं बोल सकता हूँ। ठीक है गाइस, तो ये सारे चांसेस है जहाँ पर आप बेस्ट गेसिंग कर सकते हो। ठीक है, किसी को कोई भी अगर आप मॉक, और ये चीज़ें पता है आप मॉक देते थे आपको भी समझ में आएगी कि कैसे आप एक्सट्रीम वैल्यूज़ को दूर कर सकते हो। एक ऑप्शन बहुत ही वियर्ड है, बहुत ही वियर्ड है गाइस, खासकर कोडिंग डिकोडिंग में भी होता है। आपको किसी चीज़ का कोड पूछा होता है, उसका कोड होता है जी एन पी वी, दूसरी जगह होता है जी एन वी पी, एक जगह होता है एन ए पी वी, ठीक है, एक जगह होगा एन वी सी एस और एक जगह कुछ तो और होगा, मान लो वी आई सी एस, है ना। तो अब यार मुझे बताओ, कहीं ना कहीं ये जो दो ऑप्शन है, ये दो ऑप्शन बहुत क्लोज है, जी एन जी एन, बस यहाँ पे पी वी और यहाँ पे वी पी हुआ है, बाकी ये देखो एन ए पी वी, ये एन वी सी एस, कोई इनमें कोई तालमेल नहीं। यहाँ पे आप तीन तीन ऑप्शन को एक्सट्रीम वैल्यूज बोलकर एलिमिनेट कर सकते हो। हो ना हो ये जो जो क्लोज होते हैं ना उनमें आंसर होने के चांसेस ज्यादा होते हैं, जो क्लोज होते हैं। अगेन अगर आप इसको तुक्का मार रहे हो, कोडिंग डिकोडिंग तो आई आई वोंट सजेस्ट कि तुक्का मारो, वो तो खुद ही कर लो। लेकिन अगर एक्सट्रीम केस अगर ऐसी चीज़ें हो गई है कि आप आखिरी तक गए और कुछ क्वेश्चन वैसे रह ही गए हैं जब आप सॉल्व ही नहीं कर पा रहे हो, अगर आप वो थर्टी फिफ्टीन थर्टी फाइव वाला रूल फॉलो करोगे तो ऐसी चीज़ें कभी नहीं होगी, कभी नहीं होगी। बट अगर हो रही है हड़बड़ी में, एग्जाम के प्रेशर में, तो फिर आप ऐसे केस में डेफिनेटली इन तीन ऑप्शन पे टिक ना करते हो, I will suggest कि इन दोनों में से किसी पे करना, प्रोबेबिलिटी सीधी वन हाफ हो जाएगी। और अगर चेक करके कर सको कि एटलीस्ट बस दो चीज़ें तो सेम है, बस तीसरा लेटर अगर हम एक बार चेक कर ले क्वेश्चन से तो कर लेना, क्यों हाथ का मार छोड़ रहे हो। ठीक है, तो ये बहुत सी बातें हैं गाइस जो गेसिंग में एक्सट्रीम वैल्यू को अवॉइड करो। जब ये बोथ ए एंड बी होता है, ऑल ऑफ this वाली चीज़ें होती है, इधर ए और बी वाली ऑप्शंस होते हैं, तो कहीं ना कहीं उनके चांसेस बढ़ जाते हैं। ठीक है, आ, उसके बाद गाइस जहाँ पे आ, ये आपके infer assumptions, assumption, statement and assumption वाले जो क्वेश्चन होते हैं ना क्रिटिकल रीजनिंग के, गाइज उनमें तो एक रूल ही है, मतलब ये तो कोई लॉजिक नहीं है, ये रूल ही है कि अजम्पशन कभी भी कंपल्सिव स्टेटमेंट नहीं हो सकते। Assumptions can never be compulsive statement, मतलब किसी भी अजम्पशन वाले स्टेटमेंट में आपको देखना होता है ना कि भाई इस स्टेटमेंट का सही अजम्पशन कौन सा है या कौन सा वो अजम्पशन है जो इस स्टेटमेंट को सेटिस्फाई कर रहा है। तो गाइस जब भी आपको दिखे कि मस्ट बी, शुड बी, ऐसे कंपल्सिव वर्ड अगर आपको कहीं भी दिखे ना, तो आप इन वर्ड्स को देखकर आप उस स्टेटमेंट को इग्नोर कर सकते हो। मतलब वो अजम्पशन हो ही नहीं सकता जहाँ पे कंपल्सिव स्टेटमेंट आ चुके हैं, मस्ट बी, शुड बी, ये अजम्पशन हो नहीं सकते, ठीक है। तो ये छोटी-छोटी बात है। ऑफकोर्स आप ये अगर प्रॉपर पढ़ाई करते आ रहे हो तो ये हर एक टॉपिक के लिए आपने कुछ ना कुछ उसका जो, अ, थंब रूल है वो सीखा होगा, है ना, और वो आपको काम आएगा अपने गेसिंग वर्क में। सो यार गेस भी करो लेकिन तरीके से, और इस तरीके से आप 20 मिनट में, अ, मतलब 5 मिनट में 20 क्वेश्चन तक आराम से पहुँच सकते हो, या 5 मिनट में लगभग, अ, 18 क्वेश्चन तक, 3 मिनट में 18 क्वेश्चन तक आराम से पहुँच सकते हो। अगर आप 30 भी अटेम्प्ट कर रहे हो 30 मिनट में, तो बचे हुए 5 मिनट में 20 क्वेश्चन तक ऐसे सोचते हुए भी आराम से जा सकते हो, ठीक है। सो गाइज अगेन मॉक देते रहो और ये चीज़ें अप्लाई करते रहो सो that आपको और कॉन्फिडेंस आए। खत्म गाइज, मेजोरिटी जो आज की थी वो हो गई है। अब तो यार ये देखो, play with this, play this game, मतलब जो सीटी का गेम है ये प्ले करो, यानी खेलो अपने स्ट्रेंथ के ऊपर। तो ये चीज़ तो मैं स्टार्टिंग में बता चुका हूँ, हर स्टूडेंट की अपनी अपनी स्ट्रेंथ होती है, तो ये आपने याद रखना है कि जो आपकी स्ट्रेंथ है उसके हिसाब से क्वेश्चन सिलेक्ट करो। पहले 50 क्वेश्चन में अगर आपको आरसी दिख रहा है, पजल दिख रहा है और उसमें से आपकी कोई स्ट्रेंथ है और छोटी पजल है, ले लो, बड़ी पजल है छोड़ो, छोटी आरसी ले लो, बड़ी आरसी छोड़ो, लेकिन याद रखो कि वो लेने से आपका जो रूल है वो हैम्पर ना हो। 35 मिनट में 50 क्वेश्चन वाला रूल हैम्पर ना हो। और इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि पहला एक घंटा बहुत क्रूशल है, तो उस एक घंटे में तो जितने हो सके गाइज सिर्फ और सिर्फ वो single line question logical reasoning में जो होते हैं, एब्स्ट्रैक्ट रीजनिंग के जो आंखों से सॉल्व होते हैं, है ना, वो क्या क्वेश्चन जो आरसीज के होते हैं, क्वांट के वो क्वेश्चन जो सीधा फॉर्मूला बेस्ड होते हैं, ऐसे क्वेश्चन लो, सो that वो एक घंटा सही यूटिलाइज किया ना, उसका जो कॉन्फिडेंस आपको आएगा, उसका जो मोरल बूस्ट आपका होगा, सबसे पहले तो जो एग्जाम प्रेशर है उसको आप भूल जाओगे। जो नर्वस हो चुके थे, हर कोई होगा, जो टॉपर है वो भी होने वाला है, है ना। बस वो नर्वसनेस जो है वो कितने जल्दी आप उसको कॉन्फिडेंस में कन्वर्ट करते हो आपके ऊपर डिपेंड है, और ये आपके ऊपर तब डिपेंड है जब आप अपनी स्ट्रेंथ पे खेलो, है ना। जब आप अपनी स्ट्रेंथ पे खेलो, सही अटेम्प्ट करो, सही 100% एक्यूरेसी, 35 क्वेश्चंस, अ, मिनट में 50-50 क्वेश्चन अगर दो स्लॉट भी आप पूरे कर लो एक घंटे में, है ना, दो स्लॉट में बराबर 70 मिनट में 100 क्वेश्चन अगर आपके हो रहे हैं, तो वो कॉन्फिडेंस आपको डेफिनेटली ये रूल को पूरा सक्सेसफुली कंप्लीट करवाएगा। लेकिन पहले ही स्लॉट में आपने एक आरसी उठा ली जिसने टाइम खा लिया, एक ऐसी पजल उठा ली जो आपको इजी लग रही थी लेकिन उसने आपका समय बर्बाद किया और उसके बाद भी सॉल्व नहीं हुई, तो गाइज ये आपको ले डूबेगी। और इसलिए I will suggest कि पहले एक घंटे में डोंट, अच्छा ये तो रूल नंबर 6 मैं आपको पहले बता दे रहा हूँ, बाद में फिफ्थ बता रहा हूँ। First 1 hour is very crucial for achieving your dream score. तो पहले घंटे में कोई भी एक्सपेरिमेंट मत करो, वो चीज़ें जो भले ही आपको ईजी लगे लेकिन रिस्की है वो एक घंटे के बाद लो यार, एक आध पजल और आरसी आपको लगी रही ना, मैंने बोला ना पाँच छः क्वेश्चन तो आप मार्क फॉर रिव्यू कर सकते हो। तो आखिरी के दस मिनट है हमारे पास बफर में, पैंतीस पैंतीस पैंतीस, एक सौ चालीस मिनट में दो सौ क्वेश्चन तक हम पहुंच रहे हैं, जिसमें एक सौ बीस क्वेश्चन मैं मानता हूँ हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी से किए हैं, बचे हुए एटी हमने लॉजिकल गेसिंग से किए, लॉजिकल अप्रोच गेसिंग से। तो कहीं ना कहीं हमें उतना टाइम है कि वो मार्क फॉर रिव्यू जो हम बे-, बेहतरीन वे से कर सकते थे वहाँ पर हम आके फिर से करें, ठीक है। वो पाँच छः क्वेश्चन मतलब वो भी आपको एक हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी दे जाएगा, आपके स्कोर को बूस्ट करेगा। तो यस गाइस, फिर फिफ्थ रूल जो मैंने कहा था, don't let your ego spoil your exam. कहीं ना कहीं स्टूडेंट ये गलती करते हैं कि अपने स्ट्रेंथ पे ज-, मतलब अपनी जो स्ट्रेंथ है उसको एक कॉन्फिडेंस की तरह लो, जो आपको एग्जाम में कॉन्फिडेंस दे, आपका नर्वसनेस, आपका पैनिक लेवल डाउन कर दे, लेकिन इस स्ट्रेंथ को कभी भी ईगो के तौर पे मत लेना। मतलब मान लो मैंने डायरेक्शन सेंस इतना अच्छा करा है, इतना प्रैक्टिस किया और आज तक जब भी, भी डायरेक्शन के क्वेश्चन मॉक्स में किए मेरा कभी गलत नहीं आया, लेकिन हो सकता है यार उस एग्जाम में जो आपका स्लॉट हो वहाँ डायरेक्शन का एक सिंगल क्वेश्चन ना आते हुए एक केस आ जाए जो आपका टाइम बर्बाद कर रही है और बड़ी उलझी हुई केस है, या डायरेक्शन के साथ साथ ब्लड रिलेशन उसने मिक्स कर दिया, या डायरेक्शन के साथ साथ सिटिंग उसने मिक्स कर दिया, सिटिंग अरेंजमेंट, ठीक है। तो कहीं ना कहीं गाइज अगर आपको दिख रहा है कि यार ये पजल हो गई, अब ये, अब ये सिंपल डायरेक्शन नहीं रहा है, ये एक पजल हो गई है और पजल को हमें स्टार्ट में छोड़ना है, लेकिन बस आप डायरेक्शन देख कर कि यार डायरेक्शन में तो मैं फेल हो ही नहीं सकता हूँ, मेरा स्ट्रॉन्ग पॉइंट है, तो उसको ईगो पे मत लो। अपनी स्ट्रेंथ को यूज़ करो अपने कॉन्फिडेंस को बूस्ट करने के लिए, ना कि उसको ईगो में कन्वर्ट करो। ईगो ले डूबेगा कोई, क्योंकि मैंने ये हर बार, ये हर एग्जाम में जनरली स्टूडेंट करते हैं कि यार एक टॉपिक ऐसा होता है जो उनका फेवरेट होता ही है कहीं ना कहीं, है ना, एक सेक्शन मानो, एक मॉड्यूल मानो, एक टॉपिक मानो, और वो टॉपिक का कोई टफ क्वेश्चन भी आ गया ना, तो स्टूडेंट ये एक्सेप्ट ही करने के लिए रेडी नहीं है कि मुझे ये अभी छोड़ना है, ये छोड़ने में ही मेरी भलाई है, है ना। जैसे कोई पर्सनल लाइफ में भी कोई कोई रिलेशन छोड़ना ही बेटर होता है, है ना, उसको लेकर नहीं चलना होता है। उसी तरह गाइज यहाँ पर भी आपको वो क्वेश्चन छोड़ना बेटर रहेगा, उसको ईगो पे मत लो। भले ही अगर आपको डैम श्योर है कि आप कर सकते हो, थोड़ा टाइम कम है बस, तो उसको मार्क फॉर रिव्यू मैंने कहा ना पाँच छः क्वेश्चन में उसको एक ले लो। बट अगेन अगर आप डैम श्योर हो तो, अगर लग रहा है कि यार इस बार क्वेश्चन थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा है, तुरंत लॉजिकल गेसिंग करके उसको खत्म करो, ठीक है गाइज। उसके बाद ये बात हमने कर दी, वन आवर बहुत अच्छी से यूटिलाइज करो, ये आपका पूरा फ्यूचर आगे का डिसाइड करने वाला है। ड्रीम स्कोर तक जा रहे हो या नहीं, ये पहला एक घंटा डिसाइड कर लेगा। पहले एक घंटा बर्बाद तो पूरा टाइम बर्बाद, फिर वो आपका कॉन्फिडेंस वापस नहीं आएगा, पैनिक लेवल और बढ़ेगी। पहला एक घंटा सही किया तो पूरा एग्जाम सही होगा, पूरा रूल जो आपने सीखा है एज it is आप एग्जीक्यूट करोगे और सही गेसिंग के साथ, लॉजिक के साथ भी आप गेसिंग वर्क करोगे, यानी आपका जो ड्रीम स्कोर है पहुंच जाओगे। क्योंकि वो कॉन्फिडेंस बड़ा मैटर करता है। अच्छे अच्छे टॉपर्स को मैंने डूबते हुए देखा है, और अच्छे अच्छे स्टूडेंट्स जो काम डाउन काम पे फोकस करते, अच्छी प्रिपरेशन बट टॉपर्स की कैटेगरी के नहीं थे, उन्होंने भी कमाल करके आए हैं इस एक घंटे को सही इस्तेमाल करके, ठीक है। So yes guys, and last but not the least, don't be panic, be calm. तो ये बातें बोलने की ज़रूरत नहीं है, तो ये एक ही चीज़ बोलूँगा इसके लिए कि रिजल्ट का सोचो ही मत। 140 150 स्कोर है आपका, ये आज याद रखो, कल याद रखो, लेकिन जिस दिन एग्जाम है उस दिन आप ये दिमाग में रट के नहीं जाना है कि मेरे को आज 150 करना ही है, 140 करना ही है, जे भी लेना ही है। रिजल्ट का सोचो ही मत, बस कोशिश करो कि ईच एंड एवरी सेकंड उस ढाई घंटे का आप यूटिलाइज करो प्रोडक्टिवली, ठीक है। रिजल्ट सोचो ही मत, बैक ऑफ द माइंड आपके ये रहना चाहिए कि मुझे सारे अटेम्प्ट करना है। बैक ऑफ द माइंड आपका जो स्ट्रेटेजी है, है ना, 50 इन 35 वाली रहना चाहिए बराबर। वो सब चीज़ें देखते रहो, मैं पहुंच पा रहा हूँ कि नहीं, 30 क्वेश्चन करेक्ट हो रही कि नहीं, गेसिंग सही लॉजिक से करना है, अक्कड़ बक्कड़ से नहीं करना है, ठीक है, वो सब चीज़ें रखो, लेकिन रिजल्ट मत रखो। रिजल्ट रखोगे तो डेफिनेटली पैनिक होंगे। रिजल्ट अगर दिमाग से हटा दोगे पैनिक लेवल वैसे ही डाउन हो जाएगा, ठीक है। और बाकी तो मैंने एक रूल ये भी बोला है कि एक घंटा सही यूटिलाइज कर लो अपनी स्ट्रेंथ पे, तो आपका पैनिक लेवल वैसे ही डाउन हो जाएगा। So thank you so much guys, this is all about CET। ये वीडियो आपको डेफिनेटली बताना काम आया कि नहीं, है ना। अपने मॉक्स में इसको यूज़ करना चाहे तो पहले और फिर बताना काम आया कि नहीं। डेफिनेटली आपका मॉक का स्कोर भी आपको बढ़ते हुए दिखेगा एंड फाइनल CET का भी, ठीक है। सिर्फ सही से काम होते हुए पैनिक ना अपने ऊपर हावी नहीं होने देना है पैनिक लेवल को, और अपनी स्ट्रेंथ पे खेलो गाइस। कोशिश करो कि जितना फास्ट हो सके वो आपकी स्ट्रेंथ वाले क्वेश्चन फास्ट करो, सो that 120 वाला 100% एक्यूरेसी तक का टारगेट आप ले लो। उसके ऊपर गेसिंग को लॉजिकल वे से करो तो आप डेफिनेटली गाइस टॉप 5 इंस्टीट्यूट को तो टार मतलब मान ही लो आपकी है, ठीक है। उसमें भी टॉप 5 में से एक तो आपकी है, उसमें भी अगर टॉप की चाहते हो तो थोड़ा सा आपको और अपनी स्पीड बढ़ानी होगी। जहां हम 120 क्वेश्चन 100% एक्यूरेसी से बोल रहे हैं, कोशिश करो 128 130 तक पहुंचने की, बाकी काम गेसिंग वर्क कर देगा, ठीक है। सो आज के लिए इतना है गाइज, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Till then bye bye, good day, take care, enjoy. बताना शेष कमेंट में कि आपको ये मॉक्स देने के बाद भी या CET के बाद भी काम आया नहीं। Thank you so much guys.